Welcome to Sports Time दोस्तो आज मैं बात करूँगा रवी चंदरन अस्वीन के बारे में दोस्तो आप लोग बहुत ही अच्छे तरिके से जानते हैं कि रवी चंदरन अस्वीन टीम इंडिया के एक बहुत ही पहतरीन स्पीनर के नाम से जाने जाते हैं आपको बता है दोस्तो वर्ल्ड वाइड रवी चंदरन अस्वीन बहुत ही सांदार बॉलर के हिसाब से माने जाते हैं दोस्तो आज मैं उनके बारे में ही बात करूँगा उनके इंक्रेडिबल रिकॉर्ड के बारे में बात करूँगा दोस्तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक batsman जब अच्छा run करता है तब हम लोग बहुत celebrate करते हैं लेकिन एक baller जब milestone पर milestone अचीव करते रहता है लेकिन हम लोग उसे बहुत जल्द भूल जाते हैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तो रविचंद नास्वीन ने बहुत ह काम किया है दोस्तो उन्होंने जो काम किया है अपने इंडिया के लिए अपने टीम के लिए और खुद का जो milestone अचीव किया है मैं उसके बारे में ही बात करूँगा दोस्तो पहला पॉइंट जो है most taste wickets worldwide दोस्तो रविचंदर आस्वीन का जो rank है वो 16 पे आते हैं और उन्ह आपको बताना चाहता हूँ कि इसी के बाद अगर आप देखना चाहते हैं कि मुल्ली धरन जो की सिलंगा के बॉलर है वो 800 विकेट ले चुके हैं अपने क्रिकेट करियर में और उसी के साथ साथ अनिल कुमले जो की टीम इंडिया के लिए खेलते थे उन्होंने भी सांदार गेंदवाजी की है टीम इंडिया को बहुत सारे करिविशन अपने तरफ से दिया है आपको बताना चाहता हूँ अनिल कुमले तीन नंबर पे आते हैं और उन्होंने 619 विकेट लिए हैं टोटल 85 मैच खेले हुए हैं दोस्तो अब मैं बात करूँगा इंक्रेडिबल इंडियन स्पीनर दोस्तो मैं इसके हिसाब से बताना चाहता हूँ कि रविशन अस्वीन ने बहुतिरीन काम किया है टीम इंडिया के लिए और अपने प्रिकेट करियर में दोस्तो उन्होंने पहला 50 विकेट सबसे फास्ट लिया था एक इंडियन स्पीनर के हिसाब से उसक दोस्तो अब इसी के साथ में बात करना चाहता हूँ वर्ल्ड वाइड फास्टेस्ट टेस्ट विकेट दोस्तो ये तो बात रहा इंडिया के लिए इंडिया में 50-100 चार सु विकेट तक रविचंदर अस्वीन ने बहुत जादा फास्ट विकेट लिया है और इसके बीच में आस तक कोई भी नहीं आया है अब मैं इसी के बारे मैं बात करूआ लेकिन वर्ल्ड वाइट बात करूँगा दोस्तों वर्ल्ड वाइट जब 100 विकेट कम्पीट हुआ था रविचंदर अस्विन का तो उस वकत 18 मैच खेल चुके थे रविचंदर अस्विन और ये सिक्स्ट फास्टेस्ट नंबर था दोस्तों अब इसी के साथ मैं बात करना चाहता हूं 200 विकेट दोस्तों आप बता दो ये नंबर एक है पहले सिक्स इसके बाद थार्ड उसके बाद वान अब दोस्तों मैं बात करना चाहता हूं रवी चंदन के special quota के बारे में दोस्तों इनके पास बहुत सारा variations है और बहुत साइस variations से batsmen को चकमा देते रहते हैं दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ ये ball को dip करते हैं और दूसरा ताकत इनका ही है दोस्तों ये ball को in the air drift कराते रहते हैं जो लहरता रहता है और batsmen उनको उस ball को समझ नहीं पाता है दोस्तों अगर ये ball लेके जाना चाहते है तो आउटसाइड में जाता है अगर ये inside ball लेके आना चाहते हैं तो वो ball भी outside में जाता है यही ताकत है रवी चंद्रास्विन की और वो batsman को इस तरीके से बेवकूफ बनाते रहते हैं दोस्तों तीसरा जो point है वो extreme turn दोस्तों रवी चंद्रास्विन एक ऐसे baller है वो ball को बहुत ज़्यादा turn कराते हैं जिससे batsman को समझना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है और अपना wicket कवा देते हैं दोस्तों जो चौथा point है जो चौथा special incredible skill है रवी चंद्रास्विन के लिए वो है केराम ball दोस्तों आप देख सकते कि बहुत सारा variations है रवी चंद्रास्विन के लिए और रवी चंद्रास्विन इसको अपना ताकत मानते हैं और batsman को बेवकूप बनाते रहते हैं और wicket छटकाते रहते हैं और उन्हें लेज़ चार सुविकेट लिया है यह एक incredible record है रवी चंद्रास्विन के लिए तो दोस्तों आज के वीडिये तक आप लोग से वीडिये कि आप हमाई चार्स पोस्ट्राइम को सब्सक्राइब करें और इसी के साथ साथ बेल आइकन को भी पिसका है ताकि आप ऐ ऐसी लिटिस विर्च को पाते रहे और हां दोस्तों लाइक कमें शेर करना ना भूले थेंक यू